हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है योर नॉलेज फैक्ट्री। मैं आपका दोस्त मृत्युंजय कुमार, जो आपके लिए लेके आता है नई नई ज्ञान की बात। दोस्तों, हर किसी के अंदर कुछ न कुछ खास बात होती है जिससे वह कुछ बड़ा कर सकता है, मगर अज्ञानतावश उसे वह बात तब पता चलती है जब काफ़ी देर हो चुकी होती है। आज मैं आपको दो बाज की कहानी सुनाऊँगा जिससे आपको अपनी स्थिति और क्षमता का पता लगेगा और आप भी खुद को अज्ञानता और आलस की जंजीरों से मुक्त कर अपनी पूरी शक्ति का इस्तेमाल कर गगन में उड़ने का एक प्रयास तो ज़रूर करेंगे। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। एक राजा को उपहार में किसी ने बाज के दो बच्चे भेंट किए। वे बड़ी ही अच्छी नस्ल के थे और राजा ने कभी इससे पहले इतने शानदार बाज नहीं देखे थे। राजा ने उनकी देखभाल के लिए एक अनुभवी आदमी को नियुक्त कर दिया। कुछ समय पश्चात राजा ने देखा कि दोनों बाज काफ़ी बड़े हो चुके हैं और वह पहले से भी शानदार लग रहे हैं। राजा ने बाजों की देखभाल कर रहे आदमी से कहा, मैं इनकी उड़ान देखना चाहता हूँ, तुम इन्हें उड़ने का इशारा करो। आदमी ने ऐसा ही किया। इशारा मिलते ही दोनों बाज उड़ान भरने लगे, पर जहाँ एक बाज आसमान की ऊंचाइयों को छू रहा था, वहीं दूसरा बाज कुछ ऊपर जाकर वापस उसी डाल पर आकर बैठ गया जिस पर वो उड़ा था। ये देख राजा ने कुछ सोचा, उसको कुछ अजीब लगा। राजा ने सवाल किया, क्या बात है, जहाँ एक बाज इतनी अच्छी उड़ान भर रहा है, वहीं ये दूसरा बाज उड़ना ही नहीं चाह रहा। सेवक बोला, जी हुजूर, इस बाज के साथ शुरू से ही यही समस्या है, वो इस डाल को छोड़ना ही नहीं चाहता। राजा को दोनों ही प्रिय थे और वो दोनों बाज को भी उसी तरह उड़ना देखना चाहते थे। अगले दिन पूरे राज्य में ऐलान करा दिया गया कि जो व्यक्ति इस बाज को ऊंचा उड़ाने में कामयाब होगा उसे ढेरों इनाम दिया जाएगा। फिर क्या था, एक से एक विद्वान आए और बाज को उड़ाने का प्रयास करने लगे, पर हफ्तों बीत गए, फिर भी वह बाज नहीं उड़ा। वो थोड़ा सा उड़ता और वापस डाल पर आकर बैठ जाता। फिर एक दिन कुछ अनोखा हुआ। राजा ने देखा कि उसके दोनों बाज आसमान में उड़ रहे हैं। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। उन्होंने तुरंत उस व्यक्ति का पता लगाने के लिए कहा जिसने यह कारनामा कर दिखाया था। वह व्यक्ति एक किसान था। अगले दिन वह दरबार में हाजिर हुआ। उसे इनाम में स्वर्ण मुद्राएं भेंट करने के बाद राजा ने कहा, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। बस तुम इतना बताओ कि जो काम बड़े बड़े विद्वान नहीं कर सके वो तुमने कैसे कर दिखाया, उस बाज को उड़ा कर कैसे दिखाया।
अब किसान बोलता है, मालिक, मैं तो एक साधारण सा किसान हूँ, मैं ज्ञान की बातें नहीं जानता। मैंने तो बस वो डाल काट दी थी जिस पर बैठने का वह बाज आदि हो चुका था, और जब वो डाल ही नहीं रही तो वो भी अपने साथियों के साथ ऊपर उड़ने लगा। तो साथियों, दोस्तों, हम सभी ऊंची उड़ान भरने के लिए ही बने हैं, लेकिन कई बार हम सहारा खोजते हैं और हमें जब सहारा मिलता है तो हम उस सहारे को छोड़ना नहीं चाहते हैं। हमें अपनी ज़िंदगी से डर लगता है कि न जाने आगे क्या होगा, कि क्या मैं आगे कुछ कर पाऊँगा या फिर मैं पीछे चला जाऊँगा। इसलिए हमें जो मिलता है हम उसी में खुश रहते हैं। उसके इतने आदी हो चुके होते हैं कि अपनी ऊंचाई भरने की क्षमता को भूल जाते हैं और जन्म जन्म से हम वासनाओं की डाल पर बैठे आए हैं और अज्ञानवश ये भी हमें ज्ञात नहीं होता कि जो हम आज कर रहे हैं वही हमने जन्मों जन्मों में किया है और ये हम भूल ही गए हैं कि हम उड़ान भर सकते हैं। तो साथियों, अपनी क्षमताओं को पहचानो, देखो कि तुम क्या करने के लिए धरती पर आए हो और तुम क्या कर सकते हो। तुम में भी शक्ति है और तुम भी कुछ कर दिखा सकते हो। तो कैसा लगा आपको इन दो बाजों की कहानी को जानकर? आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप इस चैनल।
इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ आखिर में घंटे का बटन भी दबाएँ। धन्यवाद।